Good morning students, in this lecture we are going to discuss exercise 2.5 का क्वेश्चन नंबर 8 हमें इसमें डिस्कस करना है। ओके, क्वेश्चन नंबर 8 क्या है? Factorise each of the following. हमें फैक्टराइज करना है जो भी हमारे लिए इक्वेशंस दिए गए हैं। तो क्या इक्वेशंस है, जैसे यह इक्वेशन है तो हम यहाँ पर सबसे पहले तो हम लिखेंगे कि the given expression can be written as, क्या लिखेंगे आप, जो हमारे लिए एक्सप्रेशन दिया गया है तो इसके लिए क्या लिखेंगे, जैसे यह लिया है एट ए क्यू है तो इसके लिए हम एट को लिख सकते हैं टू का क्यू, तो लिख देंगे टू ए का होल क्यू प्लस बी का क्यू प्लस, अब हमारे लिए यहाँ पर, अ, जो मतलब आइडेंटिटी होती है क्यू वाली है तो क्यू वाली आइडेंटिटी के रूप में हम इसको चेंज करेंगे तो क्या आएगा, सबसे पहले आता है थ्री, अब ए आएगा, ए क्या होता है टू ए, बी क्या है यहाँ पर वन, तो वन और ए प्लस बी तो टू ए प्लस बी, तो यह हो जाएगा आपकी आइडेंटिटी। ओके, मतलब आइडेंटिटी के रूप में आपने इसको जमा के लिख दिया है। या आपको इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं, सबसे पहले बाद में ये वाले आ जाएगी कि पहले लिख देंगे आप टू ए का whole cube plus B cube plus three, फिर नहीं रहने दीजिए आप, ऐसे ही सही है अभी। ओके, अभी आप देखिए जैसे अपन यहाँ पे सबसे पहले लिख लेंगे इट इज़ नॉन दैट, हम पहले तो आइडेंटिटी लिख देंगे कि ए प्लस बी का whole cube is equal to A cube plus B cube plus three A B और ए प्लस बी, हमने इसी रूप में इसको रख, रख दिया है। ओके, तो अब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि A cube plus B cube plus, अब इस थ्री ए बी का ए में इंटू हो जाएगा तो थ्री ए स्क्वायर बी हो जाएगा, फिर थ्री ए बी का इस बी में इंटू हो जाएगा तो थ्री ए बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। इज दैट क्लियर? तो अब हमारे यहाँ पर हम लिखेंगे कि अब इसके लिए हम कैसे लिख सकते हैं, जैसे यह बन गया, ये इसी फॉर्म में हम इसको बनाएंगे, इस वाले एक्सप्रेशन को, तो कैसे बनाएंगे, टू ए का होल क्यूब प्लस बी का क्यूब प्लस, यहाँ पर देखिए अब यदि इस टू ए में इंटू होगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री टू ए का होल स्क्वायर और इंटू में बी प्लस, फिर क्या आएगा यहाँ पर three two A into B का स्क्वायर, बी क्या है यहाँ पर सिंपली बी ही है तो बी का होल स्क्वायर। तो इसके लिए हम कैसे लिख सकते हैं, टू ए प्लस बी का होल क्यूब, तो यह आपका आंसर हो जाएगा, या यह आपका आंसर हो जाएगा, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं two A plus B, two A plus B, two A plus B, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, तो यह आपका आंसर होगा। चलिए इसके हम यदि, अ, नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं, इसके जो नेक्स्ट।
ये रहा आप देखिए इसका नेक्स्ट पार्ट। सेकंड क्या है, eight A cube, eight A cube minus B cube minus twelve A square B plus six A B square है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, the given expression can be written as, तो जो गिवन एक्सप्रेशन है यह लिखा हुआ है कैसे, ऐसे लिखेंगे हम ए क्यू माइनस, माइनस वाला है तो minus B cube minus three A square B, तो थ्री कर दिया, ए स्क्वायर के लिए टू ए का स्क्वायर इंटू बी, तो यदि हम इसका इंटू करेंगे तो ट्वेल्व ए स्क्वायर बी ही आ जाएगा। तो यह हो गया माइनस, यहाँ पर माइनस क्यों आया, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए माइनस यहाँ पर आया है, बट, बट, बट यहाँ पर प्लस है, बट अपन ने यहाँ पर माइनस इसलिए लिया है क्योंकि आप यहाँ मतलब जो अपना सॉल्यूशन होता है तो उसमें कहाँ यहाँ पर क्या रहता है, माइनस रहता है। Okay, identity A minus B का होल क्यू क्या होता है, A cube minus B cube minus three A B A minus B, ये होती है आइडेंटिटी। अब यदि हम इसको सॉल्व करेंगे तो A cube minus B cube minus three A square B minus minus plus three A B square, क्योंकि इस माइनस का इस माइनस में इंटू होगा तो प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर भी क्या है होगा प्लस। तो अब इसको ऐसे लिख दिया, अब यह इस आइडेंटिटी के रूप में लिख गई है तो इसको हम ऐसे, ऐसा है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, तो इसको लिख देंगे ए माइनस बी का होल क्यू, तो इसलिए ए यहाँ पर टू ए है और बी यहाँ पर बी है, तो टू ए माइनस बी का होल क्यू हो गया, तो इसको तीन बार लिख दिया, यही इसका आंसर हो जाएगा। ओके, अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन यह है थर्ड कि twenty seven minus one twenty five A cube minus one thirty five A plus two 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 hundred twenty five का ए स्क्वायर। तो अब इसको देखिए आप कैसे लिखेंगे, ए क्यू के इसको बना देंगे ट्वेंटी सेवन को, तो थ्री का क्यू माइनस इसको फाइव ए का होल क्यू लिख सकते हैं। अब इसको हमें थ्री में तोड़ना पड़ेगा सबसे पहले, तो थ्री, अब ए का स्क्वायर थ्री है तो थ्री यहीं पर देख लीजिए अगर करिए आप, फिर यहाँ पर बी फाइव ए तो फाइव ए लिख दिया सिंपली, फिर प्लस थ्री थ्री क्योंकि थ्री आता है, ओके, और थ्री यहाँ पर ए है, ये ए वाला है, फिर यहाँ पे बी का स्क्वायर, बी क्या है फाइव ए, फाइव ए का स्क्वायर, आप इसको सॉल्व करेंगे तो two hundred twenty five A square ही आएगा। तो इसके लिए हम लिख देंगे थ्री माइनस फाइव ए का होल स्क्वायर। तो ये नेक्स्ट, नेक्स्ट है फोर्थ, फोर्थ सिमिलरली है, सिर्फ माइनस वाला है तो आप माइनस में बना कर लिख सकते हैं। फिफ्थ देखिए आप, twenty seven P cube minus one upon two hundred and sixteen minus nine by two P square plus one by four P, ये दिया गया है। तो इसके लिए हम लिखेंगे थ्री पी का होल क्यू, इसके लिए लिखेंगे वन अपॉन सिक्स का होल क्यू, क्योंकि यह सिक्स का क्यू होता है two hundred and sixteen minus formula में थ्री होता है तो सबसे पहले हमने थ्री लिया, डॉट ए का स्क्वायर होता है, ए यहाँ पर थ्री पी है तो थ्री पी का स्क्वायर लिया, डॉट अब बी लेते हैं तो बी यहाँ पर वन बाई सिक्स है तो वन बाई सिक्स ले लिया, plus three dot three P, three P कहाँ से आया, वही थ्री ए बी स्क्वायर तो थ्री ए अब बी स्क्वायर तो बी है वन बाई सिक्स तो वन बाई सिक्स का होल स्क्वायर तो अब यहाँ पर यह माइनस वाली है इक्वेशन तो three P minus one by six का होल क्यू यह आंसर हो जाएगा। यह यह था आपका क्वेश्चन नंबर एट्थ। ओके, यदि आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में इसको पूछ सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। यदि आपको पुरानी वीडियोस की नहीं मिली हैं, यदि आपने पुरानी अभी तक का कोर्स कंप्लीट नहीं किया, आपका जो सिलेबस के अनुसार जो आपको चल रहा है, जो अभी आपका सेकंड चैप्टर यदि आपने अभी तक वह कंप्लीट नहीं किया, आपने नोट्स प्रिपेयर नहीं किया, तो आप उसे भी बना लीजिए। Okay, thanks.